दोस्तो आज मिली है इतिहास की तिन सौप से खतरनाग फ्लाइंग बर्ड्स है आर्जेंटावेस सन 1980 आर्जेंटिना में पहली बार इसकी फोसिल पाई गई जिससे ये पता चला कि ये पक्षी 6-8 मिलियन साल पहले तक जो शिकार को हवा में ले जाके उड़ जाते और जमीन में लेन किये बिना ही हवा में उसे मार के खाना शुरू कर दियती थी इस पक्षी की फोसिल 1983 में साउथ केरोलिना में डिसकबर किया गया था जो 25 मिलियन साल पहले तक ओली कोशियन के उपर अपने शिकार ढूंते फिरते थे इसकी वजन 20-40 किलोग्राम तक और विंक्समें 24 फिट तक होती थी जो धर्दी की अब तक का सबसे बड़ा फ्लाइंग बर्ड है बड़े और खतरनाक पक्षी की बात हो रही हो और उसमें बास शामिल नहों ऐसा तो हो ही नहीं सकता हास्ट इगल बाजो की सबसे बड़ी प्रजाती है जो एक मिलियन साल पहले तक न्यूजलेंड के आसमानों पर राच किया करता था जिसकी वज़न 9 से 15 किलोग्राम और विंग्स पे नार्ट उसमलक 5 फिट तक होता था लेगिन 15 सेंचरी आते आते ये बार्ड बिलुप्त हो गया